हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा चैप्टर है RULES OF DEBIT AND CREDIT। ये इस सीरीज़ का चौथा और लास्ट पार्ट है। इसको शुरू करें प्लीज़ इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच जाएं सीधा। ना शुरू करते हैं इसको। इसके अंदर हम कुछ इसको और ज़्यादा एलेबोरेट करने के लिए एंट्रीज ले रहे हैं। जैसे पहली एंट्री हमने ली है Ram started business with cash rupees one lakh. ठीक है जी, तो इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो राम शुरू कर रहा है तो राम्स कैपिटल अकाउंट है, दूसरा कैश अकाउंट है। Now Ram's, Ram's account जो है वो एक कैपिटल अकाउंट है और इंक्रीज हो रहा है, और कैपिटल अकाउंट अगर इंक्रीज होता है तो उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। जबकि कैश जो है हमारा वो भी आ रहा है और एसेट अकाउंट है और इंक्रीज हो रहा है, तो एसेट्स जब इंक्रीज होती हैं तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो हमारी एंट्री फिर क्या हो जाएगी, cash account debit to Ram's capital account, right. और वन लाख डेबिट डाल देंगे और वन लाख क्रेडिट में डाल देंगे, राइट। नेक्स्ट एंट्री है हमारी डिपॉजिटेड इनटू बैंक, यानी कि पैसे हमने बैंक में जमा कराए फिफ्टी थाउजेंड। तो इसमें हमारे पास दो ACCOUNTS इन्वॉल्व हैं, एक तो कैश अकाउंट है और एक बैंक अकाउंट है। कैश अकाउंट भी एसेट अकाउंट है और बैंक अकाउंट भी एसेट अकाउंट है। अगर कैश अगर हम कैश बॉक्स से निकाल के बैंक में जमा करा रहे हैं तो हमारा कम हो रहा है, तो अगर एसेट्स डिक्रीज होती हैं तो हम उसको क्रेडिट करते हैं, राइट। और बैंक अकाउंट जो है उसमें पैसा बढ़ रहा है, वो भी एसेट अकाउंट है, और एसेट्स जब इंक्रीज होती हैं तो उसको हम क्या करते हैं, उसको हम डेबिट करते हैं। तो एंट्री हमारे पास अब क्या हो जाएगी, bank account debit to cash account, right. Bank account debit to cash account, fifty thousand debit side पे लिख देंगे, फिफ्टी थाउजेंड क्रेडिट साइड पे लिख देंगे, राइट। नेक्स्ट हमारी एंट्री है paid rent. Now paid rent, तो इसका मतलब इसमें रेंट है और कैश है। Now rent एक एक्सपेंस अकाउंट है और कैश है एक एसेट अकाउंट है। तो इसमें क्या है, अब एक्सपेंसेस बढ़ रही हैं, इंक्रीज हो रही हैं। जब एक्सपेंसेस इंक्रीज होती हैं तो हम उसको डेबिट करते हैं, और एसेट्स डिक्रीज हो रही हैं, ठीक है ना, तो उसको हम क्रेडिट करते हैं, राइट। तो एंट्री हमारी क्या हो जाएगी, rent account debit to cash account ten thousand debit side में और टेन थाउजेंड क्रेडिट साइड में लिख देंगे। अब अगली हमारी एंट्री है पेड रेंट इन एडवांस, तो हमने रेंट एडवांस में पे कर दिया, राइट। तो दो अकाउंट हो गए इसके अंदर, कैश अकाउंट और advance rent account. Cash account एक एसेट अकाउंट है और हमने अगर पे किया है तो डिक्रीज हो रहा है, अगर एसेट डिक्रीज होती है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। और एडवांस रेंट जो है वो हमारी एसेट है, यानी कि हमारे पैसे एक्स्ट्रा उसके पास जमा हो गए, तो ये भी एक एसेट है और एसेट इंक्रीज हो रही है, तो जब भी एसेट इंक्रीज होती है तो उसको हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो इसकी एंट्री क्या होगी, इसकी होगी advance rent account debit to cash account, right. 10,000 debit कर देंगे, 10,000 CREDIT में लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा purchase goods from Mohan 40,000। ना अगर purchase goods from Mohan 40,000 है, इसका मतलब कि हम उसको CREDIT पे खरीद रहे हैं, तो दो ACCOUNTS हमारे पास आ जाते हैं, एक है परचेजेज अकाउंट, दूसरा मोहन अकाउंट। नाउ परचेजेस क्या है, दे आर एक्सपेंसेस, और एक्सपेंसेस इंक्रीज हो रही हैं इसलिए उनको डेबिट करेंगे। मोहन जो है अब वो हमारी लाइबिलिटी खड़ी होगी क्योंकि हमने उसको पैसे देने हैं, तो लाइबिलिटी बढ़ रही है यानी कि इंक्रीज हो रही है, और जब लाइबिलिटीज बढ़ती है तो उनको हम CREDIT करते हैं। तो एंट्री हमारी क्या हो जाएगी, purchases account debit to Mohan's account. 40,000 debit side पे लिख देंगे, 40,000 CREDIT साइड पे लिख देंगे, राइट। नेक्स्ट हमारा है now 10% of the goods purchased from Mohan return to him. अब जो मोहन से हमने खरीदी थी, हो सकता है हमें चीज़ें पसंद नहीं आई हैं, तो हमने उनकी जो 10% थी वो क्या किया, उसको वापस कर दी। तो दो ACCOUNT हमारे पास हो गए, मोहन्स अकाउंट और purchases account. Mohan's account liability account है और इस केस में लाइबिलिटी डिक्रीज हो रही है, भाई हमने उसको जब वापस कर दी तो हमें अब कम पैसे देने पड़ेंगे ना, तो वो डिक्रीज हो रही है। और लाइबिलिटीज़ अगर डिक्रीज होती है तो हम क्या करते हैं, उनको डेबिट करते हैं। और परचेजेज अकाउंट जो है वो एक्सपेंस अकाउंट है। अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि वो परचेज जो है वो कम हो रही, तो अगर परचेजेज अकाउंट एक्सपेंसेस अगर कम होती हैं तो उनको हम CREDIT करते हैं, राइट। तो एंट्री हमारी अब क्या होगी, Mohan's account debit to purchase return account, right. और अमाउंट कितना होगा, अब अमाउंट के लिए क्या है, क्योंकि वो 10% ऑफ द गुड्स थी, तो कितनी हमने गुड्स ली थी, 40,000 की, तो 10% निकालने के लिए हम क्या करते हैं, 40,000 को 10% का मतलब हो गया 10 अपॉन 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, इस जीरो से ये जीरो गया और इस जीरो से ये, तो आ गया हमारे पास 4,000। तो एंट्री में अब हम डेबिट साइड में 4,000 डेबिट कर देंगे, 4,000 CREDIT कर देंगे, right. Next, goods sold to Sohan for 1 lakh rupees. अब सोहन को हमने एक साल एक लाख रुपए की जो चीज़ें हैं, गुड्स हैं, उनको CREDIT पे बेची हैं, तो सेल्स अकाउंट है और सोहन्स अकाउंट है। सेल्स क्या होता है, वो है रेवेन्यू अकाउंट, और इंक्रीज हो रहा है इसलिए हम उसको करेंगे CREDIT। सोहन जो है वो एसेट है, उनसे हमने पैसे अभी लेने हैं, तो वो एसेट है हमारी और ये इंक्रीज हो रही है, तो एसेट्स जब भी इंक्रीज होती हैं उसको क्या कहते हैं हम, डेबिट करते हैं। तो अब एंट्री क्या हो जाएगी, Sohan's account debit to sales account, right. और अमाउंट है 1 लाख रुपीस, तो 1 लाख डेबिट में लिख देंगे, 1 लाख CREDIT में लिख देंगे।
राइट जी। अब ten percent of the goods sold to Sohan return by him, हमने उनको जो बेची थी एक लाख रुपए की गुड्स, उसका टेन परसेंट गुड्स जो थी वो उसने वापस कर दी हमें। तो फिर दो ACCOUNTS हैं अब, सेल्स रिटर्न अकाउंट है और सोहन्स अकाउंट है। सेल्स रिटर्न क्या है? It is a revenue account. और क्योंकि अब ये क्या हो रहा है कि उसने सामान हमें भेज दिया तो ये कम हो रहा है, तो डिक्रीज हो रहा है। रेवेन्यू जब भी डिक्रीज होता है तो उसको हम क्या कहते हैं? डेबिट करते हैं, राइट। और सोहन जो है वो हमारी एसेट थी और अब उसने पैसे कम देने हैं क्योंकि उसने बाकी तो गुड्स दे दिए, तो पैसे कम देने हैं, इसका मतलब वो भी डिक्रीज हो रहा है। एसेट्स अकाउंट जब भी डिक्रीज होते हैं तो हम उनको क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं, राइट। तो अब एंट्री क्या आ जाएगी हमारी? Sales return account debit to Sohan's account, right. और अमाउंट अब कैसे निकालें? वन लाख का टेन परसेंट, तो वन लाख का टेन परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं हम? टेन अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। इस जीरो से ये जीरो गया और इस वाले से ये गया, तो क्या हमारे पास टेन थाउजेंड, यानी कि टेन थाउजेंड डेबिट साइड पे लिख देंगे और टेन थाउजेंड क्रेडिट साइड पे लिख देंगे, राइट। नेक्स्ट एंट्री हमारी आती है amount paid to Mohan on account. अब हमने जो है उनसे जो क्रेडिट परचेज करी थी उनके पैसे हमने दस हज़ार रुपये उसमें ऑन अकाउंट दे दिए। तो इसमें कैश अकाउंट है और मोहन अकाउंट है। कैश अकाउंट क्या है? एसेट अकाउंट है। और मोहन अकाउंट क्या थी? लाइबिलिटी अकाउंट थी। जिस वक्त हमने पैसे दिए तो हमारी जो कैश था वो कम हो रहा है, यानी कि एसेट डिक्रीज हो रही है। जब डिक्रीज होती है एसेट तो हम क्या करते हैं? उसको क्रेडिट करते हैं। और जब हमने पैसे दे दिए हैं तो हमारी लाइबिलिटी भी डिक्रीज हो रही है, राइट। और लाइबिलिटी अगर डिक्रीज हो जाए तो उसको हम क्या कहते हैं? डेबिट करते हैं। तो अब एंट्री हमारे पास क्या आ जाएगी? Mohan's account debit to cash account, ten thousand debit side पे डाल देंगे और टेन थाउजेंड क्रेडिट साइड पे डाल देंगे, राइट। अगला जो है हमारा वो है receive twenty thousand from Sohan. Now Sohan जो, जो कि हमारा डेटर था जिसको हमने जो है गुड्स हमने क्रेडिट पे बेची थी, अब उन्होंने हमें ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ दे दिया। तो हमारे दो अकाउंट हो गए, कैश अकाउंट और सोहन अकाउंट। कैश अकाउंट है एसेट अकाउंट और सोहन्स अकाउंट वो भी एसेट अकाउंट ही था। ना कैश आने की वजह से जो ये जो है इंक्रीज हो रहा है हमारे पास कैश, यानी कि एसेट इंक्रीज हो रहा है, इसलिए इट शुड बी डेबिटेड। जबकि एसेट्स एज ए सोहन जो है अब वो डिक्रीज हो रही है क्योंकि पैसे तो उन्होंने दे दिए, बाकी और कम पैसे देने हैं। तो जब एसेट्स डिक्रीज होती हैं तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो अब एंट्री क्या बन जाएगी? Cash account debit to Sohan's account twenty thousand, debit कर देंगे, ट्वेंटी थाउजेंड क्रेडिट कर देंगे, राइट।
अगला है salary due but not paid. Now sal इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो है सैलरी अकाउंट और एक आउटस्टैंडिंग सैलरी। आउटस्टैंडिंग सैलरी कौन सी होती है कि सैलरी हमारी ड्यू हो गई है, यानी कि हमने देनी थी आज जैसे, लेकिन दी नहीं है तो ड्यू हो गई, अभी पे करनी है। तो सैलरी अकाउंट क्या है? एक्सपेंसेस अकाउंट है। जबकि आउटस्टैंडिंग सैलरी जो है वो है एक लाइबिलिटी अकाउंट। जब सैलरी अकाउंट एक्सपेंसेस हैं इसमें इंक्रीज हो रही है, तो जब एक्सपेंसेस इंक्रीज होती हैं तो हम क्या करते हैं? डेबिट करते हैं। और लाइबिलिटी जो है वो भी इंक्रीज हो रही है हमारी, क्योंकि हमने दी नहीं है, तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो तो हम क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं। तो अब एंट्री इसकी क्या करेंगे? Salary account debit to outstanding salary account. ठीक है जी, आउटस्टैंडिंग सैलरी अकाउंट टेन थाउजेंड डेबिट में और टेन थाउजेंड क्रेडिट में डाल देंगे। ठीक है ना। आउटस्टैंडिंग सैलरी एक बार फिर समझ लो क्या होती है। आउटस्टैंडिंग सैलरी होती है जो सैलरी ड्यू हो गई है लेकिन अभी हमने पे करनी है, that is why it is liability, और लाइबिलिटी इंक्रीज होने की वजह से क्रेडिट हो गई है। ठीक है जी। अगला जो है interest due but not received. ना इंटरेस्ट बैंक में हमने पैसे जमा कराते हैं, उसका हमें इंटरेस्ट मिलता है, वो ड्यू हो गया लेकिन अभी तक हमें मिला नहीं है, राइट। तो इंटरेस्ट अकाउंट है। और एक्रूड, जो एक्रूड इंटरेस्ट, एक्रूड इंटरेस्ट कौन सा होता है? वो इंटरेस्ट जो ड्यू हो गया लेकिन रिसीव नहीं हुआ। नाउ इंटरेस्ट जो है वो रेवेन्यू है, रेवेन्यू अगर इंक्रीज हो तो उसको हम क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं। और एक्रूड इंटरेस्ट क्या है? वो हमारी एसेट है, तो एसेट अगर इंक्रीज हो तो वो हम क्या करते हैं? डेबिट करते हैं। तो हमारी एंट्री क्या होगी? Accrued interest account debit to interest received account, right. और अमाउंट जो है फाइव थाउजेंड रुपीज़ था, तो फाइव थाउजेंड डेबिट साइड में लिख देंगे, फाइव थाउजेंड ही क्रेडिट साइड में लिख देंगे। अगला है withdrew cash for personal use. Now पैसे जो हैं, जो ऑनर है उसने पर्सनल यूज़ के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ निकाल लिए, तो एक्चुअली ड्राइंग की है उसने, तो एक तो ड्राइंग अकाउंट हो गया और कैश अकाउंट हो गया। ड्राइंग क्या है? कैपिटल है, और इस एक्ट से क्या हो रहा है? कैपिटल डिक्रीज हो रही है। कैपिटल अगर डिक्रीज हो तो हम क्या करते हैं? उसको डेबिट करते हैं। और एसेट जो है हमारी कैश बाहर जाने की वजह से एसेट्स कम हो रही हैं, तो यानी कि डिक्रीज हो रही है। तो एसेट जब डिक्रीज होती है तो उसको हम क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं। तो अब एंट्री क्या होएगी? एंट्री हो जाएगी हमारी drawings account debit to cash account, और अमाउंट फाइव थाउजेंड डेबिट साइड पे, फाइव थाउजेंड क्रेडिट साइड पे, राइट।
अगला है हमारा goods costing rupees two thousand taken for personal use by Ram. तो राम जो है अपने पर्सनल यूज़ के लिए गुड्स ले गया। तो अब इसमें क्या हुआ कि गुड्स हमने परचेज करी थी सेल करने के लिए, तो हमारी जो परचेज का जो है इफेक्ट आया उसके ऊपर कि परचेजेस हमारी कम हो गई। परचेजेस क्या होती हैं? एक्सपेंसेस होती हैं। एक्सपेंसेस अगर कम हो जाती हैं, डिक्रीज हो जाती हैं, तो हम क्या करते हैं, उसको क्रेडिट करते हैं। और दूसरा जो है अकाउंट है इन्वॉल्व हो रहा है वो है ड्राइंग्स अकाउंट, और drawings is a capital account, ठीक है ना। तो इससे हो क्या रहा है कि कैपिटल डिक्रीज हो रही है। कैपिटल अगर डिक्रीज होती है तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो अब इसमें हमारे पास क्या आ गई entry, drawings account debit to purchases account, right. और टू थाउजेंड रुपीज़ की थी तो टू थाउजेंड डेबिट कर देंगे, टू थाउजेंड क्रेडिट में लिख लेंगे। अगला है purchase goods for thirty thousand. Now ये सीधा कैश परचेजेस का केस है, तो इसमें परचेजेस अकाउंट और कैश अकाउंट है। परचेजेस अकाउंट क्या है? एक्सपेंसेस अकाउंट। तो परचेजेस की वजह से एक्सपेंसेस इंक्रीज हो रही है, और एक्सपेंसेस अगर इंक्रीज होती है तो उनको हम क्या करते हैं? डेबिट करते हैं। कैश देने की वजह से एसेट्स हमारी कम हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो डिक्रीज हो तो हम उसको क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं। तो इसका एंट्री अब हमारी क्या बनेगी? Purchases account debit to cash account, right. और अमाउंट थर्टी थाउजेंड डेबिट साइड में लिख लेंगे, थर्टी थाउजेंड क्रेडिट साइड में लिख लेंगे। नेक्स्ट एंट्री हमारी है सोल्ड गुड्स फॉर फोर्टी थाउजेंड। तो ये भी कैश सेल का वो है, केस है, तो यानी कि सेल्स अकाउंट है और कैश अकाउंट है। तो सेल्स अकाउंट क्या होता है? रेवेन्यू अकाउंट है, और सेल्स बढ़ रही हैं यानी कि रेवेन्यू हमारा बढ़ रहा है। तो रेवेन्यू अगर इंक्रीज हो तो हम क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं। और जब हम सेल करते हैं तो पैसा हमारे पास आता है, यानी कि एसेट्स जो है वो इंक्रीज हो रही है। तो एसेट अगर इंक्रीज होती है तो क्या हो जाता है? डेबिट होता है। तो एंट्री हमारी क्या हो जाएगी? Cash account debit to sales account. और क्योंकि फोर्टी थाउजेंड की सेल थी तो हम फोर्टी थाउजेंड डेबिट कर देंगे और फोर्टी थाउजेंड ही क्रेडिट कर देंगे। I hope आपको ये समझ आया होएगा। अगर किसी तरह की कोई भी इसमें प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। I will try my best to solve those queries. और वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें। इससे होता क्या है, जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलती है नई नई वीडियोस बनाने की। और बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें, जिससे क्या होगा कि जैसे ही नई वीडियो आएगी आप तक नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you, God bless you, all the best.